एक महीना भी नहीं बचा है WorldCup को। नर्वस हो? नहीं, मेरे तो दिल में ना धक धक हो रही है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या जीतेगा भारत? Will India win? वैसे हर्षा भाई भी यही कह रहे थे कि I mean same to same ही तो है। हर्षा भाई,
आप भी Thums Up उठाओ, स्कैन करो, वोट करो और हमें ये बताओ, will India win?
Harsha भाई का जो हुक्म, बिल्कुल मैं भी वोट कर लेता हूं और मैं तो कह रहा हूं इंडिया जीतेगी यार। आपको क्या लगता है? मैं जरा स्कैन करता हूं, आप भी जरा वोट करना है, एक second.
But India gets to the semi-final every time, isn't it? Is that a positive or is it you're getting to the semi-final, but why can't you go further?
नहीं, बात तो सही है। देखिए, अगर आप आईसीसी इवेंट्स के सेमीफाइनल में रेगुलरली आप पहुंचते हैं तो फिर that has to be considered as a success, it must count for something, right? तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखे, पीओवी से देखे तो लगता है कि सक्सेस है, पर uh, सच ये भी है कि नॉकआउट्स नहीं जीत रहे हैं। uh, और इतिहास भी ना उसी को याद रखता है जिसके गले में मेडल होता है। अब थर्ड कौन आया, फोर्थ कौन आया, किसको याद रहता है? uh, तो while we have been consistent and and successful, पर we have to go all the way. I mean अब तो जाना पड़ेगा, अब तो जाना पड़ेगा नहीं, अब तो जाना ही है, जाना है।
जब इतने सारे लोग सपोर्ट करेंगे टीम इंडिया को ना, तो प्रेशर दूसरी टीम पे होगा, तो सीटी भी दूसरी टीम की बजेगी।
नहीं, बात तो ठीक है वीरू की भी, गलत तो नहीं है, लेकिन आज का जो करंट सिनेरियो है ना वो देखना ज़रूरी है, क्योंकि देयर वॉज अ टाइम कि India was a mid table team, right? पर अब तो हम टॉप तीन में रहते हैं हमेशा हर फॉर्मेट में। So if you are so good, if you are the best in the world और at least amongst the best in the world, तो फिर you have to go all the way. तो फिर आपको टूर्नामेंट जीतना ही है, because that is what everybody is expecting. क्योंकि इस खेल की जो सोल है ना, सोल, uh, वो तो भाई पैदा किया होगा इंग्लैंड ने, पाल पोस के हमने बड़ा किया है। uh, इसकी सोल जो है हमारे यहाँ, हमारे यहाँ बसती है, और अगर हम नहीं जीते ना नॉकआउट तो दिल में चोट भी लगती है। तो बात तो सही है, सिनेरियो बदल गए हैं आप।
बट हर्षा, उनके लिए तो वो सेकंड होम है, हम लोगों के लिए तो हमेशा से हमारा फर्स्ट होम है। हम यहीं पैदा हुए हैं, बड़े हुए, इन्हीं विकेटों पे खेले हैं, यहीं हम लोगों ने प्रैक्टिस की है और बहुत सारे मैचेस भी जीते हैं। और किराएदार तो किराएदार होता है ना, ओनर ओनर होता है, तो हम तो मकान मालिक हैं।
नहीं, बात ठीक है वीरू की यार, एब्सोल्युटली, मतलब वो एडवांटेज तो मिलना ही चाहिए। पर एक बात ये भी सच है कि अब वर्ल्ड ओवर, विश्व भर में अगर आप वाइट बॉल क्रिकेट में कंडीशंस को देखें, आइडेंटिकली तो हो गई हैं। आप कहीं पे भी खेलो ऑलमोस्ट एक जैसी कंडीशंस रहती हैं। तो फिर उस दृष्टिकोण से देखें तो I mean it's not that a huge an advantage, पर एडवांटेज है, क्योंकि पहले क्या था, पहले हम किसी खिलाड़ी के सामने एक बार खेलते थे, अब हम उनको चौदह बार खेल जाते हैं आईपीएल में, राइट। वो अगर हमारे बॉलर्स को समझ लेते हैं तो हम भी तो उनको समझ लेते हैं अच्छे से कि कहाँ डालनी है, कैसे डालनी है, how do they tend to react sometimes. तो हमारी टीम में ही होते हैं। And and that day I I to tell you, मेरे को एक किस्सा याद आता है। You remember second April twenty eleven Sri Lanka के सामने world cup final, you were there Veeru, right? तो फिर कप्तान बैटिंग करने गए। कप्तान बैटिंग करने क्यों गए? कप्तान को तो नहीं जाना था उस समय, तो जो प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट था उसने जाना था, करेक्ट। पर उन्होंने कहा बाद में ही एक्सप्लेन कि यार जब मेरी वो फ्रेंचाइज के अंदर वो जो गेंदबाज खेल रहा है, तो अगर उनको मैंने इतना खेला है, इतना कीपिंग की है, तो I can handle him a lot better. तो उस दिन actually way back in 2011 already वो आईपीएल ने मदद कर दी थी। It actually allowed us to win the world cup. So yes, a coin always has two sides. I agree with you Veeru.
काफी एक्सपेक्टेशंस हैं इस बार इंडिया से, इंडिया में WorldCup हो रहा है, लेकिन वीरू क्या इसलिए कुछ ज्यादा है इस बार एक्सपेक्टेशंस?
हर्षा भाई सही बात है, एक्सपेक्टेशंस तो रहने वाली है ना, क्योंकि आदमी ना मतलब पत्थर भी उसी पेड़ पे मारता है जिसपे फल हो, तो उससे एक्सपेक्टेशन रहती है कि फल मिलेगा। तो फिर जब आप घर में भी होते हैं, I mean you are a father of course, तो बच्चे भी आप ही की तरफ देखते हैं, बड़ों की तरफ देखते हैं कि एक्सपेक्टेशंस, रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो वो तो हंड्रेड परसेंट रहने वाली है, इसमें कोई डाउट नहीं है। And let me tell you, it's actually a good thing from an Indian cricketer's perspective that expectations tell, मतलब एक्सपेक्टेशंस है ना, हाँ, तो पता चलता है कि लोगों को आप पे ना विश्वास है।
हर्षा, हम इंडियन फैंस हैं, हमें हमेशा एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रहती हैं।
उम्मीद तो यही है हमें भी वीरू कि ना जैसे सेकेंड अप्रैल 2011, अ, मुझे तो बहुत अच्छे से याद है, एकदम पूरा भारत रुक गया था, मैं भी रुक गया था यार, हमने भी सेलिब्रेट किया था। और इस बार भी उम्मीद यही है, अ, कि दिवाली एक हफ्ते बाद मनाएंगे, मतलब, अ, जो पटाखे वटाखे हैं वो सेलिब्रेशन जो है, जो मिठाइयाँ हैं, अ, वो हम सब बाद में वो 19 नवंबर को WorldCup की ट्रॉफी उठाएंगे, and that will be the real Diwali. हम सब यही चाहते हैं।
एक्सपेक्टेशंस को पूरा कौन करेगा?
मुझे, मुझे लगता है कि ऑलराउंडर्स।
नहीं, बात तो सही है भैया कि आंकड़े हैं तो आंकड़े तो खराब नहीं होते, they don't lie, numbers don't lie, right. तो ऑलराउंडर्स हमारे पास भी थे जब हम जीते, तो ऑलराउंडर्स अभी भी हैं। ऐसा नहीं कि इंडियन टीम में ऑलराउंडर्स नहीं है, but I do feel, I very strongly feel कि बैटर्स को रन बनाने हैं, बॉलर्स को विकेट्स लेनी है, और uh, सब अगर अपना वो परफॉर्मेंस कहते हैं ना कि ऑप्टिमम लेवल पे लाते हैं, uh, तो फिर rest will just take care of itself. बहुत क्वालिटी है इस टीम में, बस ये जो क्वालिटी खिलाड़ी है ना सारे फॉर्म में चाहिए।
All we need is a good recipe of right and left-handers and we'll definitely win the World Cup.
DK, you are not the only one. मेरा दिल और मेरा दिमाग दोनों पूरी तरह से भारत के साथ हैं और उम्मीद भी है, बिलीफ भी है, होप भी है, ट्रस्ट भी है कि हम जीत जाएंगे यार। फाइनल फोर तक तो पक्का पहुंचेंगे, ये तो मैं लिखित में भी आपको दे सकता हूं। और अगर वो मोमेंटम मिल जाए ना, वो मोमेंटम बन जाए तो फिर ट्रॉफी भी ना हम ही जीतेंगे, भारत जीतेगा, भारत बढ़ेगा और ट्रॉफी अपने नाम करेगा।
तो fans, why don't you tell us too? आप भी Thums Up उठाओ, स्कैन करो, वोट करो और हमें ये बताओ कि is India winning this World Cup? एक चीज तो तय है, इस WorldCup में बहुत कुछ तूफानी होने वाला है। We'll see you again soon.
तूफानी होगा या नहीं, इंडिया जीतेगा या नहीं, Thums Up को स्कैन करके जरा मुझे भी बताओ, क्योंकि भाई अब मेरा गला तो सूख गया है। इतनी बातें करके बैक एंड फोर्थ जाके WorldCup की टेंशन हो गई है शुरू। चीयर्स।